नमस्कार, मैं HIMANSHU और आप देख रहे हैं टारगेट विथ HIMANSHU. बीएड और बीटीसी का विवाद अब सुप्रीम कोर्ट में पहुंच चुका है। आज इस मामले पर माननीय सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई भी हुई है। राज्य सरकार को, केंद्र सरकार को भी नोटिस भेजा गया है। जिस सरकार के द्वारा आप सभी जानते हैं राजस्थान हाईकोर्ट में पैरवी की गई थी और उसके बाद बीएड को बाहर कराया गया, उस आदेश के खिलाफ अब अभ्यर्थियों के द्वारा सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की गई, जिस पर आज हियरिंग हुई। और हियरिंग में पहले तो नोटिस इशू किया गया स्टेट गवर्नमेंट को और सेंट्रल गवर्नमेंट को, एनसीटीई को भी नोटिस इशू हुआ है। इस मामले पर प्रॉपर जो जवाब आएगा, गवर्नमेंट का स्टैंड क्लियर होगा और उसके बाद फिर बीएड अभ्यर्थियों का भविष्य तय होगा। आप सभी जानते हैं राजस्थान हाईकोर्ट के आदेश के आधार पर बीएड अभ्यर्थी प्राथमिक में शामिल नहीं हो सकते हैं। हालांकि अन्य कई राज्य ऐसे हैं जहां पर अभी भी बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक में नियुक्त किया जा रहा है। उसका एक कारण है माननीय सुप्रीम कोर्ट ने उनहत्तर हज़ार में जो जजमेंट दिया है बीएड को लेकर, उसमें यह स्पष्ट स्पष्ट किया है कि बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक में नियुक्त किया जा सकता है। और जब राजस्थान हाईकोर्ट के आदेश के आधार पर कुछ अन्य राज्यों में लोगों ने वकालत की कि बीएड को प्राथमिक से बाहर किया जाए, तो वहीं पर उनहत्तर हज़ार का जजमेंट काम आया और यह कहते हुए राजस्थान हाईकोर्ट के आदेश को लागू नहीं किया गया दूसरे राज्यों में कि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने उनहत्तर हज़ार में जजमेंट दिया है बीएड की वैलिडिटी को। अब मतलब जिसमें ये माना है कि बीएड शामिल हो सकते हैं प्राथमिक में, लेकिन अब क्या है कि एनसीटीई की वैलिडिटी जो नोटिफिकेशन इशू किया गया है उसको चैलेंज किया गया है। राजस्थान हाईकोर्ट ने उसे रद्द किया है। अब उस पर जो आ, मतलब एक अलग प्रकार का जजमेंट थोड़ा सा आ रहा है, तो उस पर अब इस मामले पर यहाँ सुप्रीम कोर्ट जांच करेगा। अभी नोटिस इश्यू हुआ है, अभ्यर्थियों का प्रयास था कि हाईकोर्ट के आदेश पर स्टे लग जाए, वो संभव नहीं हो सका। राजस्थान हाईकोर्ट के आदेश पर स्टे नहीं हुआ है, ठीक है, आदेश पर स्टे नहीं है, इसका मतलब अभी भी बीएड अभ्यर्थी प्राथमिक में शामिल नहीं हो पाएंगे। अब देखिए, अंतिम निर्णय सुप्रीम कोर्ट से निकलना है, मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुका है, बाईस को अगली सुनवाई होगी। इसमें थोड़ा समय लग सकता है, इतना जल्दी नहीं है कि बहुत जल्दी जजमेंट आ जाएगा, लेकिन समय लग सकता है। हाँ, गवर्नमेंट का स्टैंड क्लियर होना जरूरी है। एनसीटीई क्या कहती है, क्या वो अपने नोटिस को रिवाइज करेंगे, क्या वो बीएड को प्राथमिक के योग्य नहीं मानेंगे। अब ये तमाम प्रकार की चीज़ें हैं। अब गवर्नमेंट जितना जल्दी अपना स्टैंड क्लियर कर दे उतना जल्दी इस मामले का हल निकल जाएगा। लेकिन हाँ, बीएड अभ्यर्थियों को थोड़ा ध्यान देने की और सतर्क रहने की ज़रूरत है इस मामले पर। अपडेट जो भी महत्वपूर्ण होगा इस चैनल के द्वारा आपको प्रोवाइड किया जाता रहता है, किया जाता रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.